हेलो, मैं डॉक्टर पुंकेश कुमार, डर्मेटोलॉजिस्ट। दोस्तों, आज हम पिंपल्स या मुहासे से बचने के उपायों के बारे में चर्चा करेंगे। पिंपल्स या मुहासे हमारे तेल, हमारे चेहरे में जो ऑयल ग्लैंड के ब्लॉकेज की वजह से होते हैं। तो सबसे पहला टिप, अपने फेस को दो से तीन बार ज़रूर साफ करें, खासकर जब आप कहीं बाहर से आते हो या पॉल्यूशन या डर्ट के जमा हो जाने की वजह से आपके चेहरे में जो ऑयल ग्लैंड में रुकावट आती है, उसके वजह से भी हमारे पिंपल्स बढ़ते हैं। तो कोई भी सेलिसाइलिक बेस्ड या ग्लाइकोलिक बेस्ड Facewash से आप उसको धो सकते हैं। टिप नंबर दो, कभी भी चेहरे में अगर पिंपल्स हो गए हैं, कभी भी उसे आप दबा करके या उसको खरोच कर निकालने का प्रयास न करें। बहुत सारे लोगों में ये चीज़ होती है कि वो अपने चेहरे को बार-बार छुएंगे या चेहरे को रगड़ेंगे, तो ये आप कभी ना करें। इससे हमारा स्किन या स्किन बैरियर डैमेज होता है। तो धो, धोया कैसे जाए? किसी भी माइल्ड क्लींजर या glycolic salicylic based face wash से हल्के हाथों से आप धो करके जो नरम तौलिया है उससे पोंछ लें। पोंछने के बाद कोई भी ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर का आप उपयोग करें। टिप नंबर तीन, कभी भी अगर आप मेकअप यूज कर रहे हैं या अपने चेहरे पे कोई प्रोडक्ट लगा रहे हैं तो कभी भी उसका चुनाव जो है वो आप सावधानी से करें। अगर आपका चेहरा तेलीय है या ऑयली है तो आप हमेशा वाटर बेस्ड मेकअप या ऑयल फ्री प्रोडक्ट्स का ही इस्तेमाल करें। टिप नंबर फोर, हमारी जीवन शैली और खान पान का भी मुहासों में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तेलीय चीज़ जैसे तला, भुना, इस सब चीज़ का आप प्रयोग कम से कम करें। हरी साग सब्जी अपने आप खान पान में ज़्यादा रखें। जो ताज़े फल हैं इनका सेवन करें। पानी भरपूर पिएं। ये आपके स्किन ही नहीं ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होगा। टिप नंबर फाइव, पिंपल्स अगर हो भी गए हैं और कुछ कुछ पिंपल्स हैं तो क्लिंडामाइसिन बेस्ड या बेंजोइल पेरोक्साइड बेस्ड क्रीम का आप उपयोग कर सकते हैं। इससे आपको पिंपल्स में कमी आएगी। बट अगर ज़्यादा पिंपल्स हो रहा है या कुछ है तो आप किसी भी स्किन डॉक्टर के आ, से सलाह आप ले सकते हैं। टिप नंबर सिक्स, धूप में जाने से पहले सनस्क्रीन का इस्तेमाल जरूर करें। सनस्क्रीन कैसा होना चाहिए? सनस्क्रीन ब्रॉड स्पेक्ट्रम होना चाहिए। और अगर आप पिंपल प्रोन स्किन है या मुहासे आपको ज़्यादा हो रहा है तो ऑयल फ्री या नॉन कॉमेडोजेनिक सनस्क्रीन का आप इस्तेमाल करें। टिप नंबर सेवन, रात में सोते समय आप अपने चेहरे को ज़रूर साफ करें, जितने सारे मेकअप है ज़रूर उनको आप हटा दें और उसके बाद मॉइस्चराइजर लगा करके आप सो जाएं। टिप नंबर एट, अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो सबसे पहले आप स्मोकिंग छोड़ें। स्कोप स्मोकिंग से हमारे चेहरे पर बुरा प्रभाव पड़ता है। अगर आप तनाव में हैं तो आप तनाव को कम करने का प्रयास करें, एक हेल्दी जीवन शैली का प्रयोग करें, सुबह में योगा या मेडिटेशन कर सकते हैं, इससे भी आपका पिंपल्स कम होगा। टिप नंबर दस, अगर पिंपल्स हो गए हैं, बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो पिंपल्स में किसी भी तरह का बाज़ार में मिलने वाली क्रीम का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। उनमें स्टेरॉयड होता है, उससे आपका चेहरा हमेशा के लिए भी ख़राब हो सकता है। इन सब स्थिति में आप अपने नज़दीकी डर्मेटोलॉजिस्ट या स्किन स्पेशलिस्ट से जाके सलाह लें, उनके सलाह को फॉलो करें और अपने चेहरे को बढ़िया, फ्लॉलेस, चमकदार रखें। अगर आपको स्किन, हेयर या नेल से संबंधित किसी भी तरह की समस्या हो तो आप मुझसे आके संपर्क कर सकते हैं या Medishala ऐप से आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। धन्यवाद।